कॉच है बाइस आज फिर से आप लोग लिएक और नहींग वीडियो लाया हों आज भी कि जो वीडियो आपके सामने लाया हो वह प्रीमिम्यम चिंवनी का टिफेरंस बताएंगे प्रीमियम चिंवनी से पीडियो से जो डिफेरेंस से उसका डिफेरेंस बताएंगे तो आज एक पर्तिकुलर मोडेल का डिफेरेंस बताएंगे आप लोग सायद भीगा सीरीज का चीमनी देखे होंगे और प्रीमियम में आप लोग एंजला मोडेल और रिटेल मोडेल में भेगा मोडेल यह दोनों मोडेल का आज डिफेरेंस बताएंगे ठीक है आप लोग तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना है इसका प्राइस कितना है आपको जब खरी देंगे तो मतलब MRP रिटेल शॉप में कितना मिल रहा है और एंजला प्राइस करेंगे तो उसका आपको कितना प्राइस MRP पड़ेगा सब कुछ आज इसी वीडियो में दिखाएंगे आप लोग लाइब और बाकी इसी प्राकार का वीडियो आप लोग को आगे भी अगर देखना है तो इस चैनल को जाके तुरहंत अभी सब्सक्राइब कीजि सबसे पहले भेगा 60, भेगा 75, भेगा 90 एक रिटेल मोडल है कुछिना का रिटेल मोडल ठीक है मतलब आप लोग किसी भी रिटेल शॉप में आपको यह वाला मोडल मिल जाएगे लेकिन आप लोग अगर एंजला 60, 75 और 90 एंजला सेरीज का चिमनी अगर चाहिए होगा तो आपको पर्टिकुलर कोई दोर मार्केटिंग बला एक डिस्टिब्यूटर या फिर शॉप में ही मिलेगा हर एक दुकन में आपको नहीं मिलेगा तो एक पहला डिवेड़न से हो गया और सेकेंड में आपको भेगा 60, 75 और 90 ए तिनों का जो MRP है सबसे पहले आप लोगों को हम MRP बता देते हैं देखिए भेगा सेरीज का जो MRP है भेगा का MRP आपका 60 का MRP आपका पढ़ जाएगा 25,990 और 75 का 37,990 और 90 का आपका 29,990 ठीक है तो ए तिनों का ये MRP है ये सही आपको अगर एंजला मोडूल का MRP देखना है तो आपको पर्टिकुलर एंजला जब माल आप खरिदने जाएंगे तो वहाँ पर आपको जो कैटलोग दिया जाएगा वहाँ पर लिखा नहीं होगा वहाँ पर आपको बकाइदा MRP बूला जाएगा और उसका जो जितना भी MRP होगा उसी से उसका रेट मतलब किया जाता है मतलब MRP ही उसका पार्चेज रेट है आप लोगों का मतलब बाल लीजिए एंजला का MRP है प्रीमियम में मतलब है एंजला का जो MRP है वह आपका 35,000 या 40,000 ठीक है तो वह 40,000 है उसका आपको 40,000 में आपको खरीदना पड़ेगा उससे कम में उलोग नहीं देगा और आपको भेगा सीरीज अगर लेना है भेगा सीरीज का चिमनी लेना है तो वहाँ पर आप लोगों जो MRP है उससे करीबन 15-20% और भी डिसकांट में आपको चिमनी मील जाए तो दो हो गया आपका MRP का डिफरेंस हो गया आपका सबका डिफरेंस हो गया अब आपका मोडेल वाइज लूकिंग वाइज कैसा दिखता है वह भी आप लोगों को हम दिखा देते हैं आप लोग अ चिमनी देखेंगे और एंजला का चिमनी देखेंगे तो उसमें कुछ भी अलग नहीं दिखेंगे सब कुछ सेम टू सेम होगा मोडेल वाइज ठीक है दो तींठों जगा में थोड़ा सा हलका काज किया हुआ है ठीक है भीमियंवगा सिरिज का जो चिम नीयृarken यू sya tbiste मैं देखेगा थोड़ा सा उसका वहां पर थे थोड़ा सा काम किया हुआ ठीक है और प्रीमियंवगा अगर एंजल्ला चीमनी लेंगे यूसरीृ है ओला नहीं रहेगा एक डिप्रेंफिधा पोस। में दीखेगा ठीक है आर घूसंद है ओस यू और चिमनी करता है यू जब उसको चलाए जाता हैं तो उसको हमें थोड़ासा डिप्रेंस होगा आपको एंजला में टोटाल पावर यूज होता है 233 वाट, टोटल पावर जो कंजुम करता है एंजला मोडल, वो 233 वाट पार कंजुम करता रहाएं, और वही आपको जो वेगा सिरीज का जो 2022 का नेया मोडल है, जिसमें आपको टोटल पावर यूज करेगा वो बहला तो उससे इससे थोड़ा सा मतलब एंजला से वेगा से चिमनी में थोड़ा सा आपका जो पाउर कंज्यूमिशन का उसमें थोड़ा सा आपको डिफरेंस यह दिखेगा ठीक है तो आपको तीन चीज़ जो में आपको difference मतलब दिखने लगा है बाकी ठीक है तो अब यह तीन चार चीजी है जो आपका सिर्फ डिफरेंस है बाकी और कोई भी चीज नहीं है इसमें जो की इस मोडल में यह दोनों मोडल में कोई difference है ठीक है उसका अंदर का पार्ट्स बोलिए वेल कलेक्टर बोलिए उसका बाकी मोडल का पुरा साइज बोलिए सब कुछ और एक चीजों में आपको थोड़ा सा difference देखेगा आपका एंजला मोडल में आपका जो वित मिलेगा मतलब बाया तरफ से डाया तरफ का जो चौड़ा है ठीक है वित वित आपको मिलेगा एंजला मोडल में 500 mm का 500 mm का ठीक है और वेगा सिरीज का में आपको वित मिलेगा 480 मतलब 20 mm का थोड़ा सा difference लेगा मतलब जो कांच लगा होगा यहां से आका उसमें थोड़ा सा 20 mm का आपका difference दिखने लिएगा तो यह पांच चीज है जो की difference है बाकि आपका इसी पांच चीजों के लिए आप लोगों को मतलब आप लोगों के पास से आप लोग जब प्रीमियम मोडल आप लोग पार्चेज करते हैं तो वहां पर आप लोगों के पास से MRP पर टोटल मतलब चीमनी आप लोगों को खरेदना पड़ता है ठीक है MRP के उपर आप लोग विश्पास नहीं करते हैं तो आप लोग एक बार दोर मार्केटिंग या फिर उसको डारेक्ट मार्केटिंग भी कहा जाता है तो प्रीमियम सेग्मेंट का एक बार चीमनी आप खड़िदने जाएंगे तो आप लोगों को पता चल जाएंगे उसके बाद वेगा सीरीज का ची दिया हुआ है दोनों मोडेल का वह आप लोग थोड़ा से ध्यान से सुनिएगा तो आप लोगों को और भी ज्यादा क्लियार हो जाएगा मोडेल वाइस तो सब कुछ सेम होगे पांच जो चीज बताए बास वही डिफरेंस से बाकि कुछ नहीं डिफरेंस है इसी में आपक का करीबन 10-15,000 का डिफरेंस तो आप लोगों को डिशाइड कर लेजिए का आपको कौन सा चिन लेना है किस कौन सा सेग्मेंट में लेना है ठीक है तो अब डिफरेंस हम बता देते है ठीक है एंजला मोडल का आप 90 का पकट लेजिए एंजला 90 प्रीमियम का आप इसका 90 सेंडिमीटर सक्षन है चोदा सो सक्षन पाटो क्लिंट टाइप है ड्राइ थार्ट जेनरेशन स्विच कंट्रोल टाच कंट्रोल विट वेव सेंसर जो एलीडी लाइट दोटो एलीडी लाइट दिया गया है कितना का 1.5 वाट का ठीक है वोल्टेज कितना दिया है कि 220-240 वोल्टेज 50 हर्ट में नॉइज लेवल 58 डेसिवेल टोटल पावर एंजला प्रीमियम का 233 वाट डाक्ट डाक्ट डायमेटर जो है मतलब जो पाइप लगाया जाता है उसका जो मतलब जो साइज का पाइप आप लगाएंगे तो वो शिक्स डायमेटर में आता है तो 150 mm में आएगा और प्रोड़क्ट डायमेंचें एंजला प्रीमियम का दिया गया है जो आपका एल है वह 900 mm का है विठ है वह 500 mm का है और है जो है यह उपर से नीचे का हाइ जो है ओ 516 mm का है ठीक है तो यह आपका एंजला 90 का है वे रीजा ही आपका भेगा 90 का हम पूरा आप लोगों को बता देते हैं वेगा 90 का आप देखेंगे तो साइज 90 सेंटीमिटर का सक्षन 1400 सक्षन अटो क्लीन टाइफ ड्राइफ हर जेनरेशन स्विच कंट्रोल टाच टाच कंट्रोल विट वेव सेंसर LED दो टो LED लेट दिया और 1.5 वाट का वोल्टेज 220-240 50 हर्च नाज लेबल 58 देसिबेल मोटोर पावर यहां पर मोटोर पावर अलेक से दिया गया है जिसमें आपको 215 वाट मोटोर का पावर लेगेगा और टोटल पावर यूज होता है 296.5 वाट डाक डाइमेटर सेम 150 mm का प्रोड़क डाइमेंशन है एल में 900 mm, वीट में 480, हाइड में 540 थो यह दोनों का हो गया आपका पूरा प्रोड़क्ट डाइमेंशन फुरा आप लोगो तो सब और अब फूरा वीजियर बधा दिया बस Все आप हम लोगों को और आब करना है तो मोडुल कैसा दिखता पुरा पता चैल जाएगा और अगर दिखना है तो एंजला मोडिल का भी वीडियो आम एसे चैनल में देंगे कुछी दिना कंदर उसका भी आप लोग देख सकते हैं अब बाकी अगर नहीं देख पार अभी आपको जानना है तो यार आपका रिटेल स्वाप में जाके मतलब डाइट मार्केटिंग जहां से प्रीमियम बोला सेगमेंट का चीमनी मिलता वहां पर जाके आपको वहां पर देख लिजेगा तो आप लोगों को पुरा क्लियर हो जागा ठीक है बैसे ही और भी बहुत सारा चीमनिया जिसका डिपरेंस इसी चैनल में कुछी तिनों में आ जाएगा तो आप लोग बस चैनल को सपोर्ट करते रहिए और वीडियो को देखते रहिए लाइक और कमन करते रहिए तो चलिए मिलते हैं आगले वीडियो में आज के लिए बास इतना है थैंक्यू